हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू मन्नु क्रियेशन्स आज की वीडियो में हम आपको एमबोडरी करना सिखाएंगे एमबोडरी में लॉंग एंड सौट से इसको बनाएंगे इसको स्टेड़ इस्टेच भी बोलते हैं इस एक पत्ती में हम बना करके बताएंगे तो सबसे पहले हम इसको इस तरह से डिवाइड कर देंगे तीन भाग में और यहां पर ही इस्टीच लेना है लॉंग और सौट इस्टीच लेना है इस तरह से कि असेंटर से स्टार्ट करेंगे की इस तरह से लेना है एक लांग स्टीच लेना है और फिर 16 स्टीच लेना है इसी तरह से लांग 2020 मिला करके इस्टेच लेंगे झाल प्रप्र जुक्त कर दो अब यह थोड़ा सा लाइट कलर रेड का ही थोड़ा लाइट कलर लिये हैं अब यह थोड़ा सा लाइट कलर लिये हैं अब यह थोड़ा लाइट कलर लिये हैं अब यह थोड़ा लिये हैं अब यह थोड़ा लिये हैं अब यह मेरन कलर का धागा लिये हैं और इसका आउटलाइन बनाएगे और यहां पर नीचे में सेट करेंगे आउटलाइन हम इसी तरीके से करेंगे स्टेंसी स्टिच छोटा-छोटा स्टिच लेंगे अब यहां पर फिर से जो उपर में यहां पर सेट दिये थे वही वाला कलर ले लिये हैं कि लेके से जोगे उपर कर लेके में परमाणीप करेंगे कि लोटाओस पर परह भादसी तरीके से तरीके किए भीचे कि भीचे अच्टल वहां गहां सब्सक्रादीन परोटादलाएनन परिया है कि वालाओश बल्सक्रादा रहां कि टार कलर का धागा फिर से लिये हैं मैरून कलर का कि दो मैं लिया हैं मैं लिया हैं वाहे हैं competitions कि अचते हैं मैं हैं औitaire रख आ भाम जमा में हैं रख हैं अब यहां पर पोलीन नॉट इस्टिच बनाएंगे यह इलो धागा लिये हैं और यहां पर इस तरह से एक डो बार इस तरह से खुमाएंगे और यहां पर ऊपर में यहां पर इस तरह से टक करेंगे इसको पोलीन नॉट इस्टिच बोलते हैं फिर यहां सेंटर में निकालेंगे और इस तरह से सुई में रैप करेंगे और यहां पर टक करेंगे प्लावर इस तरह से बन गया अब इसका लीफ बनाएंगे तो लीफ में भी यही स्टीच से बनाएंगे और लॉग एंड सौथी स्टीच से बनाएंगे प्लावर नाज से बनाएंगे कहीत्स बनाएंगे कर दो कर दो कर दो कर कर दो प्रप्राइब प्रप्राइब कर से लिए ले घजाने प्रप्राइब कर दोगाते हैं झाल झाल यहां पर रिंग स्टिच बनाएंगे, रिंग नॉट स्टिच, यहां पर हम स्विर निकालेंगे, और इसके उपर यहां पर स्टिच लेंगे और इसको इधर से घुमा के लाएंगे, इस तरह से और यहां पर हम इस तरह निकालेंगा और यहां स्टिच लेंगा इसके बाद नीचे में भी यहां पर एक स्टिच लेंगा अब इस लाइम को हम पर्ल बीड इस्टिच से बनाएंगे यह हम त्री इस्टेंसिल ले लिए हैं और यहां पर हम से निकालेंगा और अब यहां पर इस तरह से रखेंगेДа और यहां यहां पर इस तरह से रखेंगे और यहवालत पर 20 वह सुई के इधर ही आना चाहिए और यहां पर इस तरह से नाट लगा लेने इसके बाद फिर उसी तरीके से यहां पर स्टिच लेने यहां इस तरह से निकालेने और फिर इसके बीच से इस तरह से इस तरह से यह फ्लावर बन गया है आपको यह वीडियो कैसा लगा लाइक करें और वीडियो से रिलेटेड अगर कुछ पूछना है तो कमेंट करें वीडियो किसी के लिए हेलफूल है तो सेर करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और बगल में बेल आइकोन प्रेस करें ताकि आपको हमारे वीडियो को निटिफिकेशन तुरंत मिल सकें ओके मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थैंक यू फ्रेंट्स